गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज daily current affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 11 फरवरी से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन्हें एक एक करके यहाँ पे देखेंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले हम कल के पूछे गए प्रश्नों के उत्तर को देख लेते हैं। कल मैंने आपसे मिताली एक्सप्रेस के बारे में जो है कुछ प्रश्न किया था कि मिताली एक्सप्रेस जो है वो बांग्लादेश और भारत के किस राज्य को जोड़ती है। तो यहाँ पे देखा जाए ये जो जब पिछले वर्ष जो है प्रधानमंत्री बांग्लादेश की यात्रा पे गए थे तो उन्होंने एक नई जो है यात्री ट्रेन का उद्घाटन किया था जिसका नाम था मिताली एक्सप्रेस। यह मिताली एक्सप्रेस जो है वो बांग्लादेश में सीमावर्ती रेलवे स्टेशन चिलाहाटी के माध्यम से ढाका को पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से जोड़ती है। ठीक है, तो किससे जोड़ती है? तो ढाका को जो है पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से जोड़ती है। और ध्यान रखिएगा ये जो है तीसरी यात्री ट्रेन है। ठीक है, इसके पहले देखा जाए तो भारत और बांग्लादेश के बीच में एक ट्रेन चलती है जिसका नाम है मैत्री एक्सप्रेस, जो कि ढाका और कोलकाता के बीच में चलती है। और दूसरी ट्रेन देखा जाए तो बंधन एक्सप्रेस है जो खुलना और कोलकाता के बीच में चलती है। और तीसरी देखा जाए तो मिताली एक्सप्रेस है जो कि किसके किसके बीच में चलती है, तो ढाका और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में चलती है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। ठीक है, प्रश्न भी आ चुका है। और ये भी ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा कि किस देश के बीच में मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस चलती है, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में। अब हम आते हैं अपने आज के सेक्शन पे, जिसमें सबसे पहला हमारा प्रश्न है कि भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान मिशन इंद्रधनुष के चौथे चरण का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? अमित शाह, स्मृति ईरानी, मनसुख मांडविया या फिर राजनाथ सिंह। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा देखा जाए तो मांडविया के द्वारा मिशन इंद्रधनुष के चौथे चरण का शुभारंभ किया गया है। तो जैसा दोस्तों आप जानते हैं मिशन इंद्रधनुष एक तरीके का अभियान है और ये एक विशेष टीकाकरण अभियान है। देखिए इसके बारे में थोड़ा सा मैं यहीं पे इंट्रो दे देती हूँ। एक विशेष तरह का ये टीकाकरण अभियान है जिसमें देखा जाए जो बच्चे के जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की आयु तक और जो गर्भवती माताएं होती हैं जो कि टीकाकरण से छूट गई हैं, जो वंचित रह गए हैं, उनको जो है टीकाकरण करना, यही क्या है मिशन इंद्रधनुष अभियान है। ठीक है, मिशन इंद्रधनुष का उद्देश्य है। तो अभी हाल फिलहाल में जो स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मांडविया ने देखा जाए तो देश में बच्चों और गर्भवती महिलाओं को गंभीर बीमारियों से बचाने के लिए सघन सघन मिशन इंद्रधनुष के चौथे चरण का शुभारंभ किया है। सघन मिशन इंद्रधनुष जो चौथा चरण है उस टीकाकरण अभियान के दौरान देखा जाए जो बच्चा है जिस जो अभी पैदा हो रहा है, यानी कि जो बच्चे के जन्म से लेकर के वर्ष दो दो वर्ष तक की आयु के बच्चों को नौ बीमारियों से बचाने के लिए, देखिए शुरुआत जब हुई थी ना तो सात बीमारियों से हुई थी, जैसा कि आप इंद्रधनुष में जानते हैं सात रंग होते हैं, फिर बाद में बढ़ाया गया तो नौ बीमारियों से बचाने के लिए बीसीजी, पोलियो, हेपेटाइटिस, पेंटावेलेंट और F I V V, R V V, P C V और एम आर के टीके लगाए जाएंगे। ठीक है, तो ये कुछ महत्वपूर्ण टीके लगाए जाएंगे। और इसी तरह नियमित टीकाकरण से वंचित गर्भवती महिलाओं को T D one, T D two और बूस्टर टीडी के टीके जो हैं दिए जाएंगे। भारत सरकार अगर हम मिशन इंद्रधनुष की बात करें दोस्तों, तो इसे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा इस मिशन की शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? 25 दिसंबर को किया गया था 2014 में मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत की गई थी 25 दिसंबर, जिसके हम जानते हैं सुशासन दिवस के जो है अवसर पर, ठीक है, सुशासन दिवस के अवसर पर इस मिशन की शुरुआत की गई थी। और मिशन का लक्ष्य क्या था कि बच्चों और गर्भवती महिलाओं का पूर्ण टीकाकरण जो है सुनिश्चित करना। अब तक देखा जाए तो अब तक बच्चों के टीकाकरण कवरेज जो है बढ़कर के कितना प्रतिशत से अधिक हो गया है, तो 76% से जो है अधिक हो गया, ठीक है। आते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे और हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश या फिर Arunachal Pradesh. Correct answer is A, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जो है दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे। इग्लू क्या होता है दोस्तों? तो इग्लू एक तरीके से जो होता है वो बर्फ से बनाए जाने वाला जो घर होता है ना, उसी को क्या कहा जाता है? इग्लू कहा जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे तस्वीर में देख सकते हैं। तो सबसे बड़ा जो है दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे जो खोला गया है वो जम्मू कश्मीर में खोला गया। जम्मू कश्मीर में कहाँ? तो गुलबर्ग में खोला गया है, गुलमर्ग में। और इस इग्लू कैफे का नाम क्या रखा गया है? स्नोग्लू, ठीक है, स्नोग्लू जो है इसका नाम रखा गया है। और इसको देखिए बनाया किसके द्वारा गया है, तो वसीम शाह के द्वारा जो है इसे बनाया गया और इन्हीं के द्वारा ये बात कही जा रही है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा जो है इग्लू कैफे है। अगर इस इग्लू कैफे के व्यास की बात करें तो 44.5 फीट है और इसकी ऊंचाई देखा जाए तो 37.5 फीट इसकी ऊंचाई है। इसके जो है बैठने की क्षमता कितने लोगों की है इस इग्लू हाउस में देखा जाए तो ये इसमें 40 लोग जो है एक साथ बैठ सकते हैं और इसकी मोटाई देखा जाए तो 5 फीट है। अभी तक जो दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू हाउस जो कैफे था वो जो है स्विट्जरलैंड में था, जिसकी ऊंचाई देखा जाए तो 33.8 फीट थी और व्यास देखा जाए तो 42.4 फीट जो है फीट था, ठीक है। आप यहाँ पे तस्वीर देख सकते हैं इग्लू हाउस का, ठीक है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है कि single window clearance system launch करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी या फिर लक्षद्वीप। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बी है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा नेशनल सिंगल विंडो में जो है इसके तहत जो है single window clearance system launch करने वाला जो पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है, वो बन गया है आपका जम्मू कश्मीर बन गया है। तो यहाँ पे देखते हैं तो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने Jammu Kashmir single window clearance system को लॉन्च किया है। और ध्यान रखिएगा इसी के साथ जो है जम्मू कश्मीर पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जो राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली यानी कि नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम से जोड़ा गया है, ठीक है। तो ये पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है बन गया है। उद्देश्य क्या है? औद्योगिक विकास को बढ़ावा देना, ठीक है।
अब जो है निवेशक राष्ट्रीय एकल प्रणाली के माध्यम से जम्मू कश्मीर में अपने व्यापार अनुमोदन के लिए आवेदन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर हम सिंगल विंडो जो है नेशनल सिंगल विंडो की बात करें सिस्टम की, तो जो एक तरीके का ये क्या है, जो नेशनल सिंगल विंडो जो सिस्टम है वो एक तरीके का क्या है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है, ठीक है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है। और जो कि क्या करता है, जो निवेशक होते हैं उन निवेशकों को परियोजनाओं के लिए सरकारी मंजूरी प्रदान करने में मदद करता है। कोई भी परियोजना होगी, अगर कोई निवेशक है, कोई इन्वेस्टर है, वो किसी परियोजना में जो है इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसको क्या परमिशन लेनी पड़ती है, तो उसमें मदद कौन करेगा, ये जो सिस्टम है जो कि एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसमें मदद करेगा। इसी के साथ साथ अगर जो निवेशक है उसे अपने निवेश से संबंधित कुछ जानकारी इकट्ठा करनी हो या फिर जो उससे विभिन्न जो उस जो है परियोजना से संबंधित जो विभिन्न हितधारक हैं उन हितधारकों से उसे अगर मंजूरी प्राप्त करना है तो उस निवेशक को जो है कई जो है प्लेटफॉर्मों पे या फिर कार्यालय पे अब जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसे क्या करना पड़ेगा, इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे वो आ सकेगा और एक ही साथ सारी सुविधाओं को वो क्या करेगा, इसका फ़ायदा उठा करके इन सारी चीज़ों का कम समय में ही वो अपने निवेश को क्या करेगा, सुनिश्चित कर सकेगा। इस सिस्टम में देखा जाए तो 130 औद्योगिक सेवाएं ऑनलाइन उपलब्ध होंगी और इस साल 160 से अधिक जो है सेवाएं वो जोड़ दी जाएंगी। सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम में देखा जाए तो न्यूनतम नियामक अनुपालन के माध्यम से ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस और ईजी ऑफ लिविंग जो है सुनिश्चित किया जाएगा, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आपको देखिए इन्वेस्टमेंट करने या कोई भी अगर आप परियोजना शुरू कर रहे हैं उसमें अगर बहुत ज़्यादा देखा जाए तो ताम ऐसे रहेगी कि परमिशन मिलने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं, तो क्या होगा उससे आपका जो है ना बिजनेस प्रभावित होगा, आपका व्यापार प्रभावित होगा। तो लेकिन ये क्या है, ये आपको एक ही सिस्टम पे, एक ही प्लेटफॉर्म पे सारी सुविधाएं देगा, जिससे कि ये जो है आपका बिजनेस जो है वो ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस में जो है एक आप अच्छा व्यापक छलांग लगा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीज़ा प्रवेश की अनुमति दी है? श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड या फिर मालदीव? करेक्ट आंसर इज डी है, ठीक है। मालदीव जो मालदीव के जो है मालदीव ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीज़ा के प्रवेश की अनुमति दी है। तो यहाँ पे देखा जाए मालदीव ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीज़ा प्रवेश की अनुमति देने की घोषणा किया है और यह जो घोषणा की गई है वो एक तारीख से ही लागू कर दी गई। पिछले जो है इस महीने की जो पहली तारीख है यानी कि एक फरवरी से ही इस घोषणा को लागू कर दिया गया है। इसका उद्देश्य क्या है, तो व्यापारिक उद्देश्य जो है अगर मालदीव में जाने वाले भारतीय यात्रियों को 90 दिन से अधिक की अवधि के लिए बिना वीज़ा के प्रवेश देने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है। तो जो कोई भी जो यात्री हैं, भारतीय यात्री हैं, वो मालदीव में व्यापार करने के उद्देश्य से जा रहे हैं तो वो 90 दिनों के लिए जो है बिना वीज़ा के जो है मालदीव में जा सकते हैं। और भारत और मालदीव के बीच में 17 दिसंबर 2018 को वीज़ा सुविधा हेतु समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। और ध्यान रखिएगा इसी समझौते के तहत जो है ये निर्णय मालदीव के द्वारा लिया गया है, ठीक है, जो 17 दिसंबर 2018 को वीज़ा सुविधा के लिए इन दोनों देशों के बीच समझौता हुआ था। वीज़ा मुक्त प्रवेश व्यवस्था के अंतर्गत जो है दोनों देश एक दूसरे के नागरिकों को छः महीने के भीतर 90 दिन की अवधि के लिए वीज़ा मुक्त यात्रा सुविधा देंगे, यानी कि साल में दो बार, यानी कि कोई भी जो भारतीय नागरिक जो है स्वीकृत व्यापार वीज़ा को एक कैलेंडर वर्ष में 180 दिन तक के लिए बढ़ावा दे सकता है, ठीक है। तो एक तरीके से छः महीने में वो 90 दिन के लिए, पूरे साल का देखा जाए तो लगभग 180 दिनों के लिए वो बिना वीज़ा की जो है व्यापार के उद्देश्य से वो मालदीव की यात्रा कर सकता है इस समझौते के तहत, ठीक है। तो ये था हमारा मालदीव से संबंधित। देखिए दोस्तों मालदीव के बारे में देख लेते हैं। मालदीव जैसा कि आप जानते हैं हिंद महासागर में एक द्वीपीय देश है और दक्षिण एशिया का ये देखा जाए तो एक देश है। मालदीव जैसा कि आप यहाँ पे इसकी लोकेशन देख रहे हैं, ठीक है, भारत के ये देखा जाए तो अरेबियन सी में है और जो लक्षद्वीप है भारत का जो केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के जस्ट दक्षिण में है। मालदीव की जो अगर बात करें दोस्तों तो इसकी राजधानी क्या है, माले है। और यहाँ की जो करेंसी क्या है वो है मालदीवी रुपया जो है वो यहाँ की करेंसी है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं यानी कि राष्ट्रपति जो हैं वो इब्राहिम मोहम्मद सोलिह जो हैं वो यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। यहाँ से दोस्तों देखो यहाँ से इक्वेटर जो है वो गुजर रही है और यहाँ पे इक्वेटर के जस्ट उत्तर में आपको इसको देखने को मिलेगा मालदीव, ठीक है, जस्ट उत्तर में। यहाँ पे दोस्तों एक कम, मेरे क्वेश्चन ये है कि आप बताइए कि मालदीव जो है भारत के केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप से के दक्षिण में है, तो भारत का यानी कि भारत और मालदीव के बीच में कौन से डिग्री का जो है वो चैनल क्रॉस करता है, आप मुझे उस चैनल का नाम बताइए, ठीक है। कौन से डिग्री का चैनल जो है भारत यानी कि लक्षद्वीप और जो है मालदीव के बीच से होकर के गुजरता है, ठीक है। अब हम आते हैं दोस्तों अपने अगले प्रश्न पे और हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में चक्रवात बितसराई आया है? इंडोनेशिया, मेडागास्कर, भारत, जापान। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। मेडागास्कर से जो है चक्रवात बतिसराई जो है वो प्रभावित किया है। तो यहाँ पे मेडागास्कर में तेज हवाएं और बारिश लाने वाले चक्रवात है, ठीक है। बतिसराई के बाद कम से कम 10 लोग मारे गए हैं और लगभग पचास हज़ार लोग जो है पचास हज़ार लोग विस्थापित हुए हैं। यह एक जो है उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ठीक है, और ये बहुत ही ज़्यादा जो है बतिसराई जो है काफ़ी ज़्यादा चक्रवात, ये घातक चक्रवात है। और ध्यान रखिएगा वर्ष 2017 में भी एक चक्रवात आया था जिसका नाम था एनावो। एनावो के बाद जो है मेडागास्कर पर हमला करने वाला ये सबसे मजबूत उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। ये जो है हिंद महासागर के द्वीप से केवल सप्ताह में टकराने वाला यह चक्रवात दूसरा चक्रवात है जिससे वहाँ पे बाढ़ आई, इमारतें गिर गई और जो है बिजली वहाँ पे काफ़ी लंबे समय तक रही, गायब रही। तो ये काफ़ी प्रभावित किया है इस चक्रवात ने। तो ध्यान रखिएगा चक्रवात बतिसराई जो है वो मेडागास्कर को प्रभावित किया है। यानी कि अगर देखें मेडागास्कर की अगर हम दोस्तों लोकेशन देखें तो ये आपके सामने जो है अफ्रीका का मैप खुला है और अफ्रीका के जो है पूर्वी तट पे मेगा में जो है आ, आ, देखा जाए तो ठीक है मेडागास्कर जो है वो स्थित है। देखा अगर इसकी लोकेशन देखा जाए तो हिंद महासागर में ये स्थित है और यहाँ पे देखा जाए तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो है वो यहाँ से गुजर रही है, मेडागास्कर से बीच से गुजर रही है, ठीक है। मेडागास्कर की दोस्तों अगर हम राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी क्या है, एंटानानारिवो जो है वो इसकी राजधानी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ की करेंसी जो है मालागासी एरियाई जो है वो यहाँ की करेंसी है, एरियरी, ठीक है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है एंड्रे राजोएलिना जो है वो यहाँ के प्रेसिडेंट है। और इस तरह देखा जाए तो ये विश्व का जो है चौथा सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है। और विश्व का ये चौथा सबसे बड़ा द्वीप है तो बताइए विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप जो है वो कौन सा है, ठीक है। अब हम अगले प्रश्न में बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने शिवपुरी का नाम बदलकर कुंडेश्वर रखने की घोषणा की है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर उड़ीसा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। मध्य प्रदेश की सरकार ने जो है वो अपने यहाँ के तीन जिलों के नाम को बदलने की घोषणा किया। आइए उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पे भारत सरकार ने मध्य प्रदेश के तीन स्थानों जो कि होशंगाबाद नगर को किस नाम से नर्मदापुरम, शिवपुरी को देखा जाए तो कुंडेश्वर धाम और बाम्बाई को देखा जाए तो मॉडर्न नगर जो है मडान नगर के नाम से जो है के रूप में नामित करने की मंजूरी दिया है। वर्ष 2021 में जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली जो मध्य प्रदेश की सरकार ने मध्य प्रदेश में तीन स्थानों के नाम बदलने का प्रस्ताव जो है रखा था, जिसको अभी हाल फिलहाल में भारत सरकार ने परमिशन दे दिया है, मंजूरी दे दी है। नाम बदलने की मंजूरी जो है गृह मंत्रालय के द्वारा दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना चाहिए कौन कौन सा नाम है। एक तो होशंगाबाद जो नगर है उसको नर्मदापुरम, शिवपुरी का नाम देखा जाए तो कुंडेश्वर धाम और बाबाई का नाम देखा जाए तो बा जो है क्या है मडान नगर जो है ये रखा गया है। अगले प्रश्न पढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक्सप्रेस वे में इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा? Mumbai Nagpur expressway, Amritsar Jamnagar expressway, Delhi Mumbai expressway या फिर रायपुर विशाखापट्टनम एक्सप्रेसवे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों?
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। मुंबई और नागपुर जो है एक्सप्रेसवे पे इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। तो मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे की निगरानी के उद्देश्य से जो है ये इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को इस्तेमाल किया जाएगा। और यह देखा जाए एक्सप्रेसवे जो है यानी कि मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे है, ये भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है। अगर हम इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की बात करें तो ये एक कोरियाई तकनीकी है जो कि वहाँ जो उस एक्सप्रेसवे पे जो है दुर्घटनाओं को रोकने में मदद करेगी। तो एक तरीके से किस तरीके से, तो ये जो है देखा जाए तो ये जो सिस्टम है, ठीक है, कौन सा इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम जो है वो वहाँ पे जो है सड़कों की निगरानी करने में मदद करेगी, सड़कों की, सड़क की रुकावटों के बारे में जो है जानकारी देगी, मौसम से संबंधित जो कुछ भी खबर रहेगी उसकी रिपोर्ट करेगा और यह सड़क परिवहन पर लागू संचार और सूचना प्रौद्योगिकी है, ठीक है। अगर हम देखें तो इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की बात करें तो इसकी तीन मुख्य विशेषताएं जो हैं वो ऑप्टिकल फाइबर केबल नेटवर्क, एकीकृत यातायात प्रबंधन प्रणाली और टोल संग्रह प्रणाली जो है ये इसकी तीन मुख्य विशेषताएं हैं, ठीक है। अब हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि भारत में स्वास्थ्य नवाचार और उद्यमिता में तेजी लाने के लिए किनके बीच समझौता हुआ है? अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग, US agency for international development या फिर उपयुक्त सभी के बीच में। तो करेक्ट आंसर जो है वो सभी के बीच में, यानी कि अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और US agency for international development के बीच में, इन तीनों के बीच में जो है समझौता हुआ है भारत में नवाचार और उद्यमिता में तेजी लाने के उद्देश्य से। तो यहाँ पे देखा जाए अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और अमेरिकी एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट ने नवाचारी स्वास्थ्य देखभाल वितरण के वितरण के लिए बाजार और संसाधनों तक सतत पहुंच, यानी कि sustainable access to markets and resources for innovative delivery of health care, जिसे हम कहते हैं समृद्ध पहल। तो दोस्तों समृद्ध पहल के लिए देखा जाए तो अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और अमेरिकी एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट के बीच में जो है एक साझेदारी हुई है। इसमें देखा जाए, इस साझेदारी के तहत देखा जाए तो दूसरी श्रेणी और तीसरी श्रेणी के शहरों और ग्रामीण और जनजातीय क्षेत्रों में वंचित आबादी के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा जो वंचित आबादी है कहाँ कहाँ पे, जो शहरों में, जो ग्रामीण और जनजातीय क्षेत्रों में जो स्वास्थ्य सुविधाओं से जो वंचित आबादी है उनको सस्ती एवं गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल तक पहुंच में सुधार करना, यही इस समझौते का उद्देश्य है। वर्ष 2020 की बात करें तो यूएसएआईडी और आईपीई ग्लोबल और भारत सरकार अकादमी और निजी क्षेत्र के विभिन्न हितधारकों ने नवाचारी समृद्धि मिश्रित वित्त सुविधा को विकसित किया था।
ठीक है, तो बेसिकली ध्यान रखिएगा कि समृद्धि के लिए, समृद्धि का आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए क्या है कि sustainable access to markets and resources for innovative delivery of health care, ये समृद्धि का फुल फॉर्म है। और इसी के तहत देखा जाए, इसी को बढ़ावा देने के लिए जो है अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग और अमेरिकी एजेंसी सेंटर फॉर अमेरिकी एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट ने एक साझेदारी की है। ठीक है, तो जो वंचित जो तबका है उन्हें जो है सस्ती और लाभ जो है गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल पहुंच के लिए। अगला हमारा प्रश्न है और हमारा अगले प्रश्न पे देखते हैं, माफ़ करिएगा मुझे। यहाँ पे अगला प्रश्न है कि हाल ही में चर्चा में रहा वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में स्थित है, केरल में, आंध्र प्रदेश में या फिर तेलंगाना में? तो करेक्ट आंसर बी है, केरल में जो है वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य जो है स्थित है। केरल का जो केरल का वायनाड जिला है उसी में जो है ये वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है और ये नीलगिरी जो है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ये एक हिस्सा है। ठीक है, इसके बारे में देखा जाए कि इसके बारे में चर्चा क्यों कर रहे हैं इस अभ्यारण्य के बारे में, तो वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक भाग है जो कि दक्षिण भारत के हाथी अभ्यारण्य संख्या सात का महत्वपूर्ण घटक है। ये देखा जाए केरल का एकमात्र अभ्यारण्य है जहां चार सींग वाले मृग देखे जाने को जो है देखने देखे जाने की जानकारी मिली है। इस अभ्यारण्य में देखा जाए तो मिस्र के गिद्ध, हिमालयी ग्रिफॉन और सिनेरियस गिद्धों की उपस्थिति की भी सूचना मिली है। हाल में देखा जाए, हम इसकी चर्चा इसलिए करें दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं गर्मी का मौसम आने वाला है, ठंड अब धीरे धीरे खत्म हो रही है, तो जिस तरीके से पारा जो चढ़ रहा है तो यहाँ पे जो कर्नाटक में देखेंगे तो जो कर्नाटक में बांदीपुर हो गया और नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान हो गया, ठीक है, तो कर्नाटक के जो बांदीपुर और नागरपुर जो जो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान हो गया, वहाँ के जो जू हैं, और जैसे तमिलनाडु के मधुमलाई राष्ट्रीय उद्यान से जो हाथी हैं, जो गौर जैसे जो स्तनधारी जू हैं, वो भोजन और पानी की तलाश में क्या है कि अपना मौसमी प्रवास कर रहे हैं और भोजन और पानी की तलाश में वो वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य की ओर जो है वो पलायन कर रहे हैं। तो एक तरीके से मौसमी प्रवास कर रहे हैं क्योंकि गर्मी का मौसम भी आने वाला है धीरे धीरे, तो एक तरीके से प्रवासन इनका शुरू हो गया, जिस कारण से वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य की हम चर्चा कर रहे हैं। यहाँ पे हमने आपसे एक बात बोली कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न भी आ चुका है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ये एक भाग है। क्योंकि नीलगिरी बायोस्फीयर में देखा जाए दोस्तों तो कई जो है राष्ट्रीय उद्यान शामिल हैं। आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करना है कि ये नीलगिरी जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो कितने राज्यों में फैला हुआ है और यहाँ पे देखा जाए कौन कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य जो है इससे संबंधित हैं। साथ ही साथ दोस्तों मुझे नीलगिरी पर्वत के बताइए कि नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, इसके बारे में भी बताइए। हमारा अगला और आखिरी प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की माझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? Maharashtra, Himachal Pradesh, Telangana, Karnataka. Correct answer is A. ये देखा जाए तो मांझी वसुंधरा अभियान महाराष्ट्र से संबंधित है और इस कार्यक्रम कार्यक्रम ने संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने जो है इस अभियान का समर्थन करने के लिए महाराष्ट्र सरकार से जो है समझौता किया है। तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि जो है यूएनडीपी, माफ़ करिएगा, यूनेप और महाराष्ट्र सरकार ने समझौते पर जो है वो हस्ताक्षर किया है। यूनेप की बात करें तो यूनेप ने जो है महाराष्ट्र सरकार की मांझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। माझी वसुंधरा अभियान जो है महाराष्ट्र सरकार के पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन विभाग की एक पहल है और इस पहल का उद्देश्य क्या है? नागरिकों को जलवायु परिवर्तन और पर्यावरणीय मुद्दों के प्रभाव पर ज्ञान से सशक्त करना, ठीक है, जागरूक करना, पर्यावरण जो जलवायु परिवर्तन है और जो पर्यावरणीय मुद्दे हैं उससे लोगों को जागरूक करना, यही क्या है मांझी वसुंधरा जो है अभियान का उद्देश्य जो कि महाराष्ट्र सरकार के द्वारा चलाया गया है। ठीक है, तो ये था हमारा आज का एमसीक्यू। अब हम आते हैं अपने फैक्ट्स और डे में, जिसमें सबसे पहला फैक्ट्स है कि विश्व बैंक के पूर्व सलाहकार जिन्हें फाइजर इंडिया के अध्यक्ष बनाया गया है, उनका नाम है प्रदीप शाह। आप यहाँ पे पिक्चर देख सकते हैं इनकी। बाटा इंडिया लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो अभिनेत्री दिशा पटानी को जो है बाटा इंडिया लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। भारत के सबसे बड़े डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म में से एक मेडीबडी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, किसे? अमिताभ बच्चन को किया है। ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा देखिए वित्तीय साक्षरता सप्ताह यानी कि फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया जाएगा वर्ष 2022 का, कब से कब तक? तो 14 से लेकर के 18 फरवरी के बीच में मनाया जाएगा वित्तीय साक्षरता सप्ताह। और इस सप्ताह की जो थीम होगी वो होगी go digital go secure. TV कार्यक्रम महाभारत में भीम की भूमिका निभाने वाले और एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने जीते जाने के लिए जाने वाले अभिनेता और एथलीट का जो है अभी हाल में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? प्रवीण कुमार सोबती। ठीक है, इनकी तस्वीर आप देख सकते हैं। अमेरिका के प्रभावशाली सांसद पिट सेंशस ने भारतीय मूल के अमरीकी को क्रिप्टो तकनीकी कार्यक्रम के लिए प्रमुख आर्थिक विकास एवं ऊर्जा ढांचागत विकास सलाहकार नियुक्त किया। इनका नाम क्या है? हिमांशु पटेल। अगला है, राष्ट्रपति जो बाइडेन के शीर्ष विज्ञान सलाहकार ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, उनका नाम क्या है? एरिक लैंडर जो है इनका नाम था। ग्रीस के पूर्व राष्ट्रपति जिनका 92 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, इनका नाम था क्रिस्टोट सार्तेज, ठीक है, क्रिस्टोट सार्तजेटाकिस। ठीक है, राष्ट्रपति राष्ट्रीय रक्षा अकादमी में नया प्रशिक्षक नियुक्त किया गया किसे? परमवीर चक्र से सम्मानित थे, जिनका नाम है संजय कुमार। ठीक है, और अंतिम में लता मंगेशकर जी के नाम पर पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा, ठीक है। अब आते हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल में और हमारा सबसे पहला स्पेशल है उत्तर प्रदेश की शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीय मिशन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश की यूनिवर्सिटी का नाइजीरिया की यूनिवर्सिटी के साथ करार हुआ है। तो बताइए किस यूनिवर्सिटी के उत्तर प्रदेश का? तो लखनऊ की यूनिवर्सिटी, लखनऊ यूनिवर्सिटी का जो है नाइजीरिया की यूनिवर्सिटी के साथ करार हुआ है। उद्देश्य क्या है? शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीय मिशन के अंतर्गत ये जो है समझौता हुआ है। उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं जिनका नाम क्या है? निधिपति सिंघानिया। अगला है उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के सचिव बने हैं, इनका नाम है प्रदीप गुप्ता। भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी स्थापित की गई है कहाँ पे? लखनऊ में की गई, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। और अंतिम हमारा कि शंघाई सहयोग संगठन की सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी के लिए नामांकन के तौर पर प्रस्तुत किया गया है किसे? वाराणसी को किया गया है, ठीक है। और हम आ जाते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे में, जिसमें हमारा क्वेश्चन है कि भारत में सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो आप मुझे सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम के बताएंगे इसके बारे में, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से था हमारा आज के current affairs, जिसके संबंधित आपकी पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड करके जो है अपने daily current affairs को क्या कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जो है सेक्शन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा लोगों को शेयर करें और चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.